हेलो दोस्तों मैं हुकुल जीत और आपका स्वागत है में डूटूब चैनल पे तो आज अपने पास है बुलेरू का पुरना वाला बरजन मतलब अभी तो बुलेरू नियो भी आ गई है लेकिने बुलेरू का पुरना वाला बरजन बुलेरू B6 यह भी अभी कंटेन्यू हो साथ साथ में तो जो यह गाड़ी अपने सामने खड़ी है यह आती है तीन वेरियंट में B4, B6, B6 ऑप्शनल मतलब अपने बाद जो है B6 यह अपना मिड वेरियंट जो कि अभी भगवती फ्रंट्लाइन मोटराइजर वेड़न में करने पड़ेगा आपको दसलाख रुप कैसी दिखती है तो सामने से गाड़ी ऐसी ऐसी मतलब यह दोखो सामने यह कुछ इसकी ऐसी ग्रिल देखने को मिलती है महिंद्रा कन्यों बटरफ्लाइ वाला लोगो यह दो डूर इंडिया सिल्वर की है बाग की पूरा पूरा यह बलेक में है और उसी एकसास में तरे इसे कि इसम시면 सिल्वाले होती है और यहां पिर आपको चचे मिलता है डोग लगाने के लिए तो यह दो हो गया कुछ ऐसा है और बात करें हेड्लंप अपना楢़्लीं पेस्ट है तो यह हो गया आपका हेड्लैंप घॉज का पयालतों ogni से निग्टन लैंड लेम तो यह हो गय बसक्ता है और इंजन भी देता है और इंजन भी आपने को बहुत ही अच्छा खासा बड़ा सा देखने को मिल जाता है सामने इस पात करने के बाद पर हम लोग आते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाल पर तो इस से गाड़ी को इस परकार दिखाई देती है तो हम सबसे पहले आते हैं गाडी के इस वाले हिसे पर तो आपको मिलता है फंडर पर इंडिगेटर और जी यह काली वाले पट्टी है यह आप आगे से फिर सक दिश्च दिम करें जो कि बहुत ही मतलब प्यारा सुझ पर वाइट करती है और उसके बाद अगर बात करें हम इस गाड़ी के टायर साइज की तो यह कितना है दो सो पंद्रह पचातर आर पंद्रह मतलब इसमें क्या लगा है ना फंद्रह इंच के टैर्स इसमें लगते हैं और बात करें इसमें ब्रेक्स तो आगे इसमें होता है डिस्क ब्रेक और पीछे इसमें होता है ड्रम ब्रेक बात करें सस्पेंशन तो बाड़ी कलर में उसके बाद यह होगा आप डॉर हैंडल बहुत अच्छी सी फिनिस है यह ब्लेक और सिल्दर का जो मिक्चर है ना मतलब बड़ी हाल लग रहा है और उसके साथ यह फूर्स्टेप गाड़ी उची है तो चुछाने की तुछ चाहिए और उसके बाद अगर हम पीछे आए तो पीछे पर देखने का मिलता है पर बुलेरो बीस्ट की बैजिंग यह एर वेंटिलेशन के लिए जगा और यह ब्लेट है यह फिजन होता है कि इस वाली गाड़ी में एक ढकन इस तरफ है और यह धकन आपको मिलता है इस तरफ में तो दुर्म अंतरपता है क पहले आप इसको खोल लेंगे और आपको इस सीट के ज़स्ट कीछ इंह देखरा है यह रिवर्णा आपको इसको खीन पड़ेगा यह आपका इन धकन खुल जाएगा और बात करें कि आपका जो यह ला धकन है यह ला धकन कैसे खुलेगा तो इस धकन को खुलने के लिए आपको इस दर्वाजय को पहले अनलोक करना पड़ेगा और उसके बाद फिर यह लिवर दिख रहे हैं न पेट्रोल वाला इसको आप जब खीचेंगे तब आपका खुल जाएगा यह ला धकन और इसमें डलता है डिजल इसमें डलता है साथ लिटर मतलब इसका टैंक जो है ना बहुत बड़ा है जो अपने पास एक सीवी और बुल्रो नियो हो गई और आपकी वह स्कॉर्पियो एन हो गई उन सबसे तो मुझे बड़ा ही ला बताया वह ठकन मिल गया बाकि सब कुछ सेम वही सट मिरर वही इंडिकेटर एक एटान होती है वो क्या है इसमें यह आपको मिलता है एक एंटीना बस रिखने और आपको दिखने को मिलेगा अंदर में हाई मांट इसका नहीं मिलता है यह गार्ड रहंडल यह और आपका और दो पॉइंट, पॉइंट फ्रियान सेंसर और अगर बात करें तो ये बहुत ही आच्छा देखने का मिलता है यह बहुत ही आपका रिवर्स ने यह होता ही च्टप लैम और यह बहुत चेमा git यह अब THERE सो दो यह तो बस पीछे से कुछ गाड़ी है ऐसी रही अगर भी हम लोग पीछे ही है तो पहरे पीछे की बात कर लेते हैं तो आपको यह मिलती है सेवन सिटर में तो यह वाले सीट है यह आपको मिलती है मतलब फेस टुफेस बैठने के लिए इधर कुछ आपको में रखिए स्टिरीज यह लगता है आपका यहां पर तो मतलब जो सीट है अगर इस पर दो लोग अच्छे से बैठेंगे ना मतलब बच्चे तो बढ़ जाएंगे लेकिन बड़ी लोग बैठेंगे तो लोग ने बटवाएंगे उनको बैठने में दिक्कत हो गया अगर इसको उठा देंगे तो अपीछा ऊSON COBlue ELRIS, मिल जाएगा तो आप इस इटका साइस हो जाएगे तो आपका यह ऺजा जाएगा और आपको टूल के le bile यह को घृट के लिए यह से पुछा आपको इस दर देखने को मिल जाएगा यह हो गया यह का सेटकेंड रो में यह कपड़े का यह लिदर पाइर क को रोकने के लिए आपका यह हो गया पट्टी लगे हुई है तो कुछ ऐसा देखने को मिलते हैं और दरवाजी में मिलता है चाइल सेफटी लॉफ तो अप सलते हैं गाड़ी के अंदर बैठके यह गाड़ी कुछ ऐसा दिखते हैं इधर सीट के पीछे यह पॉकेट दिया दो वोननों भी ऐड्रिस साथ में कर देखने को मिलता है ये arm arrest कि यह उपको प्रवाट्र देखने को नहीं मिलता है अंदर जाने से पहले एह उख सब्सक्राइब इस प्रवाइब तो मतलब जो भी जगा आप इसको यूज़ करेंगे बस वही है लेकिन जो यह लेदर की फिनिस है यह डूल कलर में है इसमें क्या था यह पिछल अधर बाजा था यह सिंगल में था लेकिन यह वाला है यह तो डूल टून में है अच्छा लूग आ रहा है बात करें हाँ पर स्विच यह स्टार्ट स्टॉप का स्विच दिया हुए है अब यह क्या है कैसे कैसे काम करेंगा यह पता नहीं लेकिन दिया हुआ है यह एड़ लाइट इडिश्ट करने के लिए हो गया उसका लेवल उसके नीचे अगर एसे वेंड्स यह जो इहां पर होना चाहिए थे वह तो देखने को मिलते हैं यहां पर मतलब चारुप अब इसका मेंवर कंट्रोल यह इसका म्यूजिक का कंट्रोल एस इवेंड्स बस इसमें एक एरवेक आपको यहां पर दिखेगा एक एरवेक यहां पर दिखेगा तस यहीं सब किताब है यह स्विच के बात कर लें हैड्लाइट का कंट्रोल यह हो गया इसका वाइपर का कंट्रोल और इसका जो यह है स्पूडोमेटर यह कुछ ऐसा देखने को मिलते हैं मतलब यह आर्पियम यह डिजिटल स्पीड यह फ यहां पर यहां पर भी कुछ दिया हुआ है यह क्या है यह हो गया आपका दो दो USB के लिए जगा और उसके बाद यह हो गया आपका और यहां पर आपका सब्सक्राइब करने के लिए माइक के लिए जगा बस आपका बात करने के लिए माइक के लिए जगा बस बाकी तो खतम तो दोस्तों यह थी अपनी बोलेरो बेसिक्स हमने आज किया इसका डिटेल में रिव्यू आपके साथ में कि 10 लाइक में यह गाड़ी आपको क्या क्या प्रवाइड करवाती है तो यह वीडियो आपको कैसी लेगी कमेंट में जरूर लिखेगा अगर वीडि अगली वीडियो में इनमें से किसी और गाड़ी के साथ में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत